हाँ, सदी के महानायक अमिताभ बच्चन की हाँ, धर्मपत्नी हाँ, जया बच्चन ने राज्यसभा में कहा कि हैदराबाद में पशु चिकित्सक, महिला पशु चिकित्सक के साथ हैवानियत दुष्कर्म कर हत्या और पार्थिव शरीर को जलाने वाले दुष्कर्मियों को पब्लिक के हवाले कर दिया जाए, पब्लिक हिसाब ले लेगी। पूरे देश में आक्रोश है, वैश्विक स्तर पर भारत की किरकिरी हुई है। इस घटना को लेकर के क्या स्कूल कॉलेज, क्या गांव के लोग, क्या शहर के लोग, क्या सामाजिक संगठन, राजनीतिक दल, सभी में उबाल है। और इस घटना को लेकर के सभी इस बात की मांग कर रहे हैं कि दुराचारियों पर कठोर कार्रवाई की जानी चाहिए। अधिकांश लोग बहुलता में इस मत के हैं कि फांसी देना चाहिए। आज का हमारा विषय दुष्कर्म पर सजा, कहाँ खड़ा है भारत। आज हम एक वैश्विक चर्चा करेंगे कि भारत किस स्थान पर खड़ा है और एक दर्जन जो प्रमुख देश हैं उसमें दुष्कर्मियों को किस प्रकार की सजा दी जाती है। हम इसकी शुरुआत करने से पहले आपको बता दें कि आ, आ, पहले अपराध दर्ज होगा। ऐसी घटनाएं जब होंगी, घटित होंगी, कुछ मामलों में तो बहुत दिनों बाद अपराध दर्ज होता है, जब हो हल्ला होता है, बहुत से मामले पहले दबा दिए जाते रहे। लेकिन आज जिस तरह से सोशल साइट्स का युग है और इंटरनेट का प्रयोग लोग कर रहे हैं और बहुलता में ऐसे मामले सोशल साइट पर उठाए जाते हैं, उसके बाद समाचार पत्र और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के लोग संज्ञान धारण कर रहे हैं। इसमें यूट्यूबर की भी बड़ी भूमिका है। चलिए हम बात करते हैं कि पहले थाने में अपराध दर्ज हो गया, उसकी विवेचना होगी, विवेचना करने के उपरांत आरोप पत्र दाखिल होगा, चार्जशीट न्यायालय को जाएगी, न्यायालय उसको देखेगा, सम्यक सुनवाई के उपरांत पर्याप्त अवसर दिया जाएगा अपनी बात कहने के लिए और दुष्कर्मी को भी वो अपने पक्ष में वह क्या कहता है इसके लिए भी अवसर दिया जाएगा। माना कि इधर के दिनों में तमाम न्यायालयों ने काफ़ी सक्रियता दिखाते हुए बहुत जल्दी फैसला दे दिया। अब फैसला होगा निचले न्यायालय में, उसके बाद जाएगा उच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय के बाद सर्वोच्च न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय के बाद भी एक स्थान है प्रेसिडेंट ऑफ India को यह अधिकार है कि वह आरोपी को आरोप मुक्त कर दे, मतलब उसकी सज़ा को कम कर दे, फांसी की सज़ा को आजीवन कारावास में परिवर्तित कर दे। यह अनुच्छेद बहत्तर में, संविधान का जो अनुच्छेद बहत्तर है वह उन्हें अधिकार देता है। चलिए उस पर हम चर्चा करने से पहले आते हैं भारत पर। भारत में यौन अपराध निरोधक कानून लागू है।
इसके बाद जो भी आरोपी हैं उन्हें सात साल से लेकर चौदह साल तक की सज़ा का प्रावधान है। विशेष जघन्यतम मामलों में उसे फांसी की सज़ा दी जा सकती है। यह है भारत की स्थिति, लेकिन निर्भया के मामले में अभी तक चारों आरोपी 2012 में यह घटना हुई थी, आज तक फांसी नहीं दी गई, जबकि सुप्रीम कोर्ट ने बहुत पहले ही 2017 में ही आदेश दे दिया था फांसी की सज़ा का। उसके पहले निचली अदालत और उच्च न्यायालय से गुजरते हुए मामला गया था। महामहिम जी अभी तक उस पर निर्णय नहीं ले पाए। मंत्रिमंडल के परामर्श से ऐसा किया जाना है। सभी कह रहे हैं, हो अल्लाह, राज्यसभा, लोकसभा, विधानसभा, सभी नेतागण। अब पता नहीं क्या हो रहा है भैया। चलिए आप सभी ट्वीट करिए प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को, भारत के प्रधानमंत्री को, कि अतिशीघ्र उसे फांसी पर ऐसे लोगों को लटका दिया जाए। अब मैं आता हूं भारत के बाद उत्तर कोरिया पर। उत्तर कोरिया में बड़ा कड़ा कानून है और उत्तर कोरिया के बारे में आप सभी भिज्ञ हैं कि इस तरह से कठोर निर्णय वहाँ लिया जाता है। उत्तर कोरिया में एकमात्र सजाए मौत है ऐसे दुष्कर्मियों को, और उन्हें गोली से उड़ा दिया जाता है, यहाँ लगा करके और भून दिया जाएगा। अगले देश पर हम आते हैं, यह सऊदी अरेबिया है। यहाँ शरई कानून की मान्यता है, वहाँ सिर कलम कर दिया जाता है ऐसे करके, और फिर सिर और धड़ अलग कर दिया जाएगा। आगे हम बढ़ते हैं अगले देश में, यह है ईरान। यहाँ सजाए मौत है और एक और भी है कि ऐसे जननांग को काट दिया जाता है। यह इकलौता देश है जहाँ इस तरह का कानून का प्रावधान है और वह लोग कड़ाई से इसका पालन भी करते हैं। आइए हम चलते हैं चाइना में, हमारा पड़ोसी देश है। फांसी या आजीवन कारावास वहाँ दिया जाता है और बहुत समय नहीं लगता। पाकिस्तान, हाँ चीन में है, आ, हाँ फांसी पाकिस्तान में है फांसी या आजीवन कारावास। अफगानिस्तान में है घटना से चार दिनों के अंदर फांसी। अब हम कुछ और देशों पर बात करते हैं। यह है मिस्र, सार्वजनिक स्थान पर फांसी, सभी लोग रहेंगे, इकट्ठा होंगे और उस स्थान पर उस आरोपी को फांसी पर लटका दिया जाएगा। हम अमेरिका की बात करते हैं। राज्य व संघ अलग-अलग कानून वहाँ प्रचलन में है, आजीवन कारावास वहाँ दिया जाता है। संयुक्त अरब अमीरात में न्यायिक प्रक्रिया पूर्ण कर सात दिनों के अंदर फांसी। अब जैसे यहाँ भी कई न्यायालय ऐसे हैं जिन लोगों ने तत्परता दिखाते हुए, अब जैसे है पीड़ित अपनी बात पीड़ित के लोग कहेंगे ही, दूसरी तरफ आरोपी को भी अपनी बात कहने का अवसर दिया जाएगा। संचार जनित माध्यम है, कारागार में भी इंटरनेट की समुचित व्यवस्था है, जज साहब के पास भी है, कॉन्फ्रेंसिंग की सुविधा है। ऐसे में इसका प्रयोग करते हुए अत्यल्प समय में न्यायालय फैसले दे रहे हैं। मैंने बताया सात दिनों में फांसी संयुक्त अरब अमीरात में, नीदरलैंड में है यौन उत्पीड़न, बिना सहमति के चुंबन भी यौन अपराध की श्रेणी में आता है। इस तरह से हमने कुछ देशों की चर्चा किया। मैं चाहूँगा प्रेसिडेंट ऑफ India को ट्वीट किया जाए, प्रधानमंत्री जी को ट्वीट किया जाए। गृह मंत्रालय, इसमें होता क्या है, आ, मैंने आरटीआई लगा करके कलाम साहब के समय हमने मांगा था और उन लोगों ने दिया भी था। कई बार पैसे जमा करना पड़ा, एक पेज का दो रुपया लेते हैं लोग, उस हिसाब से उन्होंने मांगा था, हमने दिया था। उसमें बताया गया धनंजय चटर्जी को 2004 में फांसी दी गई और उसके बाद फांसी प्रणब मुखर्जी जी को मैं धन्यवाद दूंगा, उन्होंने अजमल कसाब और अफजल गुरु को फांसी की सज़ा उनके समय में ही दिया गया। कोई मार्केटिंग नहीं की गई, फांसी हो गई तब मीडिया जाना, तब पूरा देश जाना, ऐसा ही करने की ज़रूरत है। लेकिन भैया इधर तो चिल्ला चिल्ला करके मार्केटिंग मार्केटिंग करना है, कैसे वोट बैंक हमारा सशक्त होगा। अब तो देश चिल्लाएगा, चिल्ला रहा है। और निर्भया सहित अन्य आरोपी, और बताएं राजीव गांधी के हत्यारे शांतनु, मुरुगन, अरीबू सब अभी हैं ऐसे ही। आप उसको देखिए, बेअंत सिंह की हत्या हुई थी पंजाब में, अभी सदन में यह चर्चा उठी थी, तो अभी उनके हत्यारों को भी, उनके ऊपर भी कार्रवाई नहीं हुई, फांसी नहीं दी गई। इस तरह से है। आज हमने इस विषय पर चर्चा किया है आपके सामने, और आपसे भी चाहूँगा चुप नहीं बैठना है, जो जहाँ है वहीं से आवाज़ उठाए, क्योंकि जनता मालिक है। हम सभी मालिक की हैसियत में हमको आना पड़ेगा। और ऐसे मुद्दों पर जिस तरह से जब अब आप आप सभी ने देखा होगा, जिस दिन निर्भया कांड के आरोपियों को, मैं तो उनके घर भी गया था, बलिया के लोग रहने वाले हैं, और उनके पिता से मिला था, निर्भया के भाई से मिला था। आज भी अतृप्त आत्मा यह चिल्ला चिल्ला करके कह रही होगी कि इन्हें फांसी कब होगी। ऐसे ही जिस तरह से निर्भया के मामले में कुछ नहीं हुआ, अन्य जो दुष्कर्म के मामले में कुछ नहीं हुआ, यदि हम नहीं जगे और हमने कान नहीं उमेठा, हम मालिक हैं, मालिक कान उमेटने से भी प्राय है कि हम जगाते रहेंगे, हम जामवंत की भूमिका में आएंगे। जहाँ गाड़ी रुकेगी, जामवंत हनुमान को जामवंत ने ललकारा था, हनुमान तो यह लोग नहीं है, हनुमान के आ, आ, रोए बराबर भी इनकी वह नहीं है। कितना ललकारा जाए, कितना कहा जाए, यह लोग ऐसे ही हैं, किंतु धक्का मार करके आगे बढ़ाना पड़ेगा। तो आज के दिन इतना ही। यह वैश्विक स्तर पर हमने बताया कि किस तरह से दुष्कर्म पर किन देशों में किस तरह से सज़ा का प्रावधान है। कुछ एक दर्जन प्रमुख देशों को हमने बताया है, आगे भी बताते रहेंगे। चुप रहना राष्ट्र की सेहत के लिए बहुत ही घातक है। मैं हूं Brajbhushan Dubey, YouTube channel Brajbhushan Markandey से आज इस विषय पर आपसे चर्चा करते हुए धन्यवाद।